हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? सबसे पहले तो आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक की बात करने वाले हैं वो है एमबीए कोर्स के बारे में। आप सभी ने एमबीए कोर्स के बारे में तो सुना ही होगा। एमबीए पूरे विश्व का सबसे पसंदीदा प्रोफेशनल कोर्स में से एक है और भारत में भी आजकल अधिकतर युवा अपनी डिग्री बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ही करना चाहते हैं। दोस्तों, एमबीए एक बहुत ही popular professional master degree course है, लेकिन इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना होता है और हम जिस एंट्रेंस एग्जाम की बात इस वीडियो में करने वाले हैं वो है cat, यानी कि common admission test. वैसे तो एमबीए कोर्स करने के लिए और भी एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, लेकिन मैं cat exam के बारे में इसलिए बोलूँगी क्योंकि अगर हम cat से एमबीए करते हैं तो हमको रेप्यूटेड कॉलेज और इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिलता है। बाकी आपके चॉइस पर डिपेंड करता है। तो जो स्टूडेंट मैनेजमेंट या फिर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन सेक्टर से जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए हर साल cat टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है और ये एग्जाम आईआईएम द्वारा कराई जाती है। आईआईएम का मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट होता है, जिसे हिंदी में भारतीय प्रबंधन संस्थान भी कहते हैं। दोस्तों, cat exam हमारे देश के सबसे कठिन परीक्षा में से एक है, लेकिन अगर आपकी प्रिपरेशन पूरी है, आपकी कड़ी मेहनत है, तो फिर कोई एग्जाम डिफिकल्ट नहीं होता है। इन कॉलेज से अपना एमबीए कोर्स करने के बाद आप बहुत बड़ी-बड़ी कंपनी में अच्छी पोस्ट पर अच्छे सैलरी पैकेज के साथ जॉब भी मिलती है। तो आइए देखते हैं और जानते हैं। लेकिन अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि ऐसे ही करियर ऑप्शन आपको और आपके आसपास सभी को पता चलते रहे। cat exam को क्रैक करने के बाद आपको एमबीए में एडमिशन मिल जाता है। इसके अलावा भी कई ऐसे कोर्सेज हैं जिनमें भी आपको cat के थ्रू एडमिशन मिल जाता है, जैसे कि एमएमएस यानी कि master of management studies, PGPPM यानी कि post graduate programme in policy and management, next है पीजीपीईएम यानी कि post graduate programme in enterprise and management. इसके अलावा भी कई कोर्सेज होते हैं जिनमें आपको cat के थ्रू एडमिशन मिल जाता है। आपको बता दें कि हर साल दो लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट इस एग्जाम को देते हैं। अब बात आती है कि cat exam को देने के लिए आपके पास कितनी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। एमबीए कोर्स करने के लिए आप किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएट हो विद 50% मार्क्स के साथ, वो भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। और अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट तब भी आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। एग्जाम का नोटिफिकेशन जुलाई के लास्ट वीक में आईआईएम द्वारा अनाउंस कर दिया जाता है और इसके फॉर्म अगस्त मंथ में फिल होना स्टार्ट हो जाते हैं और इसके जो एडमिट कार्ड होते हैं वो अक्टूबर मंथ में अपलोड कर दिए जाते हैं और इसका एग्जाम नवंबर या दिसंबर मंथ के आसपास हो जाता है और रिजल्ट लगभग जनवरी मंथ के फर्स्ट वीक में आ जाता है। तो चलिए अब मैं आपको इसका एग्जाम पैटर्न भी बता देती हूँ। इसमें जो टोटल क्वेश्चन होते हैं वो हंड्रेड पूछे जाते हैं। इसके लिए आपको थ्री आवर्स का टाइम दिया जाता है। इसमें तीन सब्जेक्ट होते हैं, तो आइए जानते हैं वो तीन सब्जेक्ट के बारे में। इस एग्जाम में आपसे ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव दोनों टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट सब्जेक्ट होता है आपका verbal ability and reading comparison. इसमें से आपसे 34 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। इसके लिए आपको 60 मिनट यानी कि वन आवर का टाइम दिया जाएगा। नेक्स्ट होता है आपका data interpretation and logical reason से टोटल 32 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके लिए भी आपको 60 मिनट का टाइम दिया जाता है। और लास्ट सब्जेक्ट होता है आपका क्वांटिटेटिव एबिलिटी 34 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, इसके लिए आपको 60 मिनट का टाइम दिया जाए तो टोटल आपको तीन घंटे का टाइम इस एग्ज़ाम के लिए मिलता है। और बात करें नेगेटिव मार्किंग की तो एक सही आंसर पर आपको थ्री मार्क्स तो मिलते हैं, लेकिन रॉन्ग आंसर के लिए आपका वन मार्क्स भी कट कर लिया जाता है। और नेगेटिव मार्किंग सिर्फ़ ऑब्जेक्टिव तरह के क्वेश्चन में ही होती है। यदि आप cat exam का syllabus जानना चाहते हैं कि उसमें क्या क्या पूछा जा सकता है तो syllabus की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर देख सकते हैं। और लास्ट में इस एग्ज़ाम के लिए मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगी, जिससे आप इस एग्ज़ाम को इजीली क्रैक कर पाए। सबसे पहले तो आप cat exam के syllabus को अच्छे से पढ़ लें, अच्छे से समझ लें कि आपको उसमें से क्या क्या आता है, क्या नहीं आता है, उसको अंडरलाइन करें और थो, थोड़ा syllabus के बाहर भी ज़रूर पढ़ें। कभी कभी कुछ क्वेश्चन बाहर से भी पूछ लिए। सेकंड टिप ये है कि आप जिस सब्जेक्ट के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते हैं उन सब्जेक्ट पर आपको ज़्यादा पकड़ बनानी पड़ेगी और यानी कि उन सब्जेक्ट पर आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत होगी। और थर्ड टिप ये है कि जिस सब्जेक्ट में आपकी अच्छी पकड़ है, आपकी अच्छी नॉलेज है, तो उसका रिवीजन आप करते रहें ताकि वो आपके माइंड में बना। फोर्थ टिप ये है कि इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बीच में से कहीं से भी स्टार्ट ना करें। और लास्ट टिप मैं आपको ये देना चाहूँगी कि cat exam के जो प्रीवियस पेपर होते हैं, आप उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करें। टाइम आपको उनको सॉल्व करने में कितना टाइम लग रहा है, आप कितने आंसर सही दे पा रहे हैं, कितने नहीं दे पा रहे हैं, ये खुद से ही चेक करें। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आपके अंदर एक खुद में ही अलग कॉन्फिडेंस आएगा एग्ज़ाम को क्रैक करते टाइम। ज़्यादा प्रैक्टिस आप खुद से करेंगे, उतना ही आप एग्ज़ाम को इजीली क्रैक कर पाएँगे। तो आप सभी से यही कहना चाहूँगी कि अगर आप एमबीए करने में इंटरेस्टेड हैं तो cat exam की प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट करना स्टार्ट कर दें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और कोई डाउट है तो हमें वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर एफ बी और इंस्टा पर भी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी कि आप कितने विजिटर्स को उस प्रोग्राम की तरफ अट्रैक्ट कर पाते हो। जितनी ज़्यादा आप सेल्स कर पाते हो उसके हिसाब से ही आपको कमीशन भी मिलेगा। तो आप चाहें तो इसको पार्ट टाइम के रूप में भी कर सकते हैं, और अगर आपका सोशल मीडिया नेटवर्क काफी अच्छा है तो आप एक अच्छी खासी एफिलिएट मार्केटिंग करके अर्निंग भी कर सकते हो। उम्मीद है आपको समझ आया होगा कि एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है, इसे कैसे ज्वाइन करते हैं। अगर फिर भी आपके माइंड में कोई डाउट है तो हमें बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप चाहे तो हमें ऐप भी और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब मैं चलती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। And finally thanks for watching.